वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। देखिए, superheroes की दुनिया में जहां तक हम लोग जानते हैं, Marvel और DC ने अपने झंडे गाड़ के रखे हैं और ऐसे वक्त में Jupiter's Legacy के बारे में बहुत ही गिने चुने लोगों को पता होगा। ये स्टोरी है शेल्डन सैमसन और उसके परिवार की। आपको द इनक्रेडिबल्स तो पता ही होगा, उस film में पूरा का पूरा परिवार एक सुपर हीरो फैमिली है। इसमें भी पूरा परिवार एक सुपर हीरो फैमिली से बिलोंग करता है, जिसमें माँ, बाप, बेटा, बेटी, चाचा शामिल है, पर साथ साथ कुछ और लोग भी जो इनकी फैमिली से जुड़े हुए हैं। अब कहानी में हीरो है तो ऑब्वियसली विलन भी होंगे, पर असली विलन कौन है इसका पता तो आपके इसके लास्ट एपिसोड में ही पता चलेगा। आठ एपिसोड की इस बड़ी सी वेब series को काफी धीमी स्पीड से आगे बढ़ाया गया है। सारे एपिसोड आधे घंटे से ऊपर ही है, कुछ एक तो पचास मिनट के भी ऊपर है। फर्स्ट से फिफ्थ एपिसोड तक आपको बस ऐसे लगता रहेगा कि यार मैं ये series देख ही क्यों रहा हूँ, बोरिंग सी, बीच में superheroes की एक हाथ दो बार फाइट, बस बाकी सारा टाइम इन्होंने स्टोरी को बिल्डअप कराने में लगा दिया और इस वजह से ये एक super hero but typical family drama बनकर सामने आती है। बट हाँ, लास्ट के तीन एपिसोड से इस series में मजा आने लगता है, खासकर इसका सिक्स्थ एपिसोड। आप उतावले हो जाओगे कि यार सेवेंथ एपिसोड में क्या होगा, और सात एपिसोड तक पूरी कहानी आपको कभी आगे ले जाती है तो कभी पीछे, यानी कभी पास्ट दिखाया है तो कभी प्रेजेंट। और ये पास्ट प्रेजेंट का खेल इतना ज्यादा लंबा खींचा गया है कि आप बहुत जगह पर कंफ्यूज भी हो जाओगे। इस series में बहुत जगह पर आपको अलग अलग फिल्मों की याद आएगी, जैसे कुछ जगह पर आपको लगेगा कि आप अचानक से किंग कॉन्ग देखने लग गए हो, एक जगह लगेगा कि आप कोई सुपरमैन की मूवी देख रहे हो, और एक जगह तो अचानक से स्पाइडरमैन वाला इलेक्ट्रो सामने आ जाता है। मैंने बोला है ये इलेक्ट्रो यहाँ क्या कर रहा है? और एक फाइट सीन में तो भाई साहब मुझे थैनोस के फाइट वाला सीन नजर आया, जहां उसके हाथ का गॉन्टलेट उतारने की कोशिश की जाती है। तो बहुत से मूवीज के कुछ कुछ सीन्स को यहाँ रेप्लिकेट करने की कोशिश की गई है। हालांकि स्टोरी मुझे थोड़ी अच्छी लगी, ये और भी अच्छी हो सकती थी अगर हर एपिसोड बीस मिनट का होता। कुछ साधारण से लोग superheroes कैसे बन जाते हैं, उन्हें पावर्स कैसे मिलती है, ये देखने में आपको मजा आएगा। वैसे ये सिर्फ इसका फर्स्ट सीजन था और लास्ट एपिसोड में भी स्टोरी पूरी तरीके से खत्म नहीं होती है, तो ऑब्वियसली इसका सेकंड सीजन भी बहुत जल्द Netflix पर अवेलेबल हो जाएगा। बाकी Yogi bolta hai कि ये सीजन 18 प्लस लोगों के लिए ही है, बच्चों वाली बिल्कुल भी नहीं। गालियां है और कुछ जगह पे वो वाले सीन्स भी। मैं दूंगा इस series को थ्री आउट ऑफ फाइव स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।